डॉक्टर साहब, जो हमारे यहाँ चाहे खाद्य उत्पादन की बात हो या फ्रूट वेजिटेबल सब में बढ़ रहा है जो है, लेकिन आपने जैसे कहा कि अभी जो जो पोषण सुरक्षा है वो नहीं मिली है, उसमें क्या-क्या खास कमियां हैं जिन पर ध्यान देने की ज़रूरत है नीति निर्माताओं को?
हमारे यहाँ जो खाद्य न्यूट्रिशन की कमी है वो आयरन की कमी है, कैल्शियम की कैल्शियम की कमी है, प्रोटीन की कमी है और टोटल एनर्जी की भी कुछ हद तक कमी है डिस्ट्रीब्यूशन में। तो खाद्य जो किसान हैं अगर वो एक से ज़्यादा तरह की प्रोडक्ट्स उगाएंगे कि गेहूं भी है और उसके साथ अगर मोटे अनाज ज्वार बाजरा भी है और दालें हैं, तो न्यूट्रिएंट का डिस्ट्रीब्यूशन बहुत अच्छा हो जाएगा और उससे स्वास्थ्य सुधार होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं।
और और क्या कमियां अभी आप जो बता रही थी, इसमें बहुत सारी ऐसी कमियां हैं जिसमें विटामिन्स की कमी है, जबकि सब चीज़ें अवेलेबल हैं हमारे पास। जब तक लोगों के पास उपलब्धता सहज ना हो तो कितना भी उत्पादन हो उससे क्या फ़र्क पड़ता है? क्या
उपलब्धता बहुत ज़रूरी है, प्रोडक्शन तो ज़रूर है लेकिन डिस्ट्रीब्यूशन बराबर से नहीं है। आ, हर गांव के हर घर तक सारी फूड आइटम्स हर सीज़न में अवेलेबल नहीं है, इसलिए कमियां हैं। पहले हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा कमी विटामिन बी की थी, थायमिन की, अब वो नहीं है, वो ख़त्म हो गई है। आयोडीन की बहुत ज़्यादा कमी थी, आपको ध्यान होगा सेवेंटीज़ तक का गले बहुत बड़े-बड़े फैले हुए घेंघा रोग था, अब वो कम हो गया क्योंकि सॉल्ट को आयोडाइज़ कर दिया गया है। लेकिन आयरन की कमी अभी भी बहुत है। आयरन टैबलेट्स प्रेगनेंसी और लैक्टेशन में देते हैं, पर बहुत सारे लोग वो खा नहीं रहे हैं। और बाकी जो है कि बच्चों में भी इसकी कमी है। 50% से ज़्यादा पॉपुलेशन अनीमिक है, जिस खून की कमी है तो ताकत कम है, प्रोटीन की कमी है तो शरीर बढ़ा नहीं है पूरा, मसल्स कम है, एनर्जी लेवल कम है, तो इसलिए ज़्यादा खाना चाहिए, बैलेंस्ड चाहिए, जो कि पुअर तबका है। लेकिन दूसरी तरफ आप देखेंगे कि हमारे यहाँ ओबेसिटी भी बढ़नी शुरू हो गई है। पहले तीन परसेंट थी, अब ये नौ परसेंट के आसपास हो गई है। ऑफ कोर्स ये शहरों में ज़्यादा है, लेकिन गांव में भी इसका असर दिखना शुरू हो गया है।
असर दिख रहा है। डॉक्टर साहब, एक आखिरी सवाल करेंगे कि आप आप एक्सपर्ट हैं और ऐसे विश्वविद्यालय से आती हैं जो पहला विश्वविद्यालय इस देश का और ग्रीन रेवोल्यूशन की बुनियाद भी वहीं रखी गई। आपने कहा कि कुछ नीतिगत समर्थन देने की ज़रूरत है, जैसे और कुछ नए संस्थाएँ खड़ी करने की ज़रूरत है जागरूकता के लिए, वो किस तरह से क्या करने की ज़रूरत है?
अब देखिए कि अगर नीतिगत की बातें देखिए, आईसीआर हमारे यहाँ जो Indian Council of Agricultural Research है वो एग्रीकल्चर प्रोडक्शन पे काम कर रहा है, आईसीएमआर जो है वो बीमारियों पे काम कर रहा है। दोनों ही थोड़ा-थोड़ा पोषण की बात करते हैं, लेकिन वो उनकी फर्स्ट प्रायोरिटी नहीं है और पूरी पॉपुलेशन उससे प्रभावित है। तो एक नेशनल न्यूट्रिशन काउंसिल भी होनी चाहिए जिस पे कि ने, आ, सारे न्यूट्रिशन की सिचुएशन क्या है वो मॉनिटर करें और न्यूट्रिशन पॉलिसी बनाने में वो संस्था जो है वो सहयोग करे और न्यूट्रिशन के साइंटिस्ट को नीतिगत स्थानों पर ज़रूर आमंत्रित किया जाए, उनसे टेक्निकल राय ली जाए कि किस तरह से हो सकता है। ये बहुत आवश्यक है। जी, thank you very much.
Thank you thank you.
Thank you.
मुझे अपना।